हेलो एब्रीवन, स्वागा थे आपका एक बार फिर से हरी कॉंपटिशन अकाडमी के ओनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आज का ये वीडियो आली में हुए साकारिता भरती परिक्षा मंधित तमान्य गडित के प्रश्णों का एक सरल एवं सटिक विसलेशन है पहला कुष्ण हम लोग ले लेते हैं देखिए पहला कुष्ण हम लोग को मिला कि कौनसी धन रासी ताधरन व्याज में 5 वर्सों में 520 रुपए और 7 वर्सों में 568 रुपए हो जाएगी तो पहले तो आप इन question को जब solve करते हैं ठीक है तो पहले ये ध्यान दीजेगा कि ये जो राशियां आपको दिख रही है ये कौन सी राशियां है तो 5 वर्सों में 520 रुपए हो रही है और यहाँ पे हम लोग लिख पाएंगे कितना 7 वर्सों में 568 रुपए ठीक है तो ये actual में आपको ठीक है मिश्रधनों के बारे में बता रही है तो 5 वर्स का मिश्रधन आपका 520 है जबकि 7 वर्स का मिश्रधन आपका 568 है ठीक है लिख सकते हैं यदि मैं समय की बात करूँ तो समय जब 5 वर्स होगा तो इसका जो अमाउंट होगा मिश्रधन होगा ये मिश्रधन 520 दिया है और यदि यही समय तात वर्स है तो इसका जो अमाउंट होगा वो 568 दिया है तो देखिए जब अलग-अलग समय के मिश्रधनों को आप घटाते हैं ठीक है सादरण व्याज में जब आसमान समय के मिश्रधनों को आपस में घटाया जाता है तब उन मिश्रधनों का अंतर साधरन व्याज के बराबर होता है तो निर्धारित समय देख लीजिए साथ में पांच घटेगा ठीक है दो वर्स और इन दो वर्सों का मिश्रधनों का अंतर जो होता है वो व्याज कहलाता है ठीक है कप के case में तो जब आपको ये साधरन व्याज दिया रहेगा कभी भी चक्रविध्य व्याज पे आप ये चीज़ें अपलाई नहीं करेंगे देखे इन दोनों का difference हम लोग लिख सकते हैं कितना तो लिख सकते हैं 48 अब यदि दो वर्सों का साधरन व्याज 48 रुपय है तो आप लोग एक वर्स का बता सकते हैं और एक वर्स का व्याज साधरन व्याज की दर पर ठीक है 48 का आधा हो जाएगा हम लोग लिख सकते हैं इसको कितना 24 अब देखिए आपके पास एक वर्स का व्याज है आप समंधित प्रश्णों में से किसी भी वर्स को ले लीजिए जैसे मैं अभी पांच वर्स की बात कर रहा हूं तो जब मैं पांच वर्स का व्याज लिखता हूं तो पांच वर्स का व्याज हो जाएगा कितना 24 पंचे 120 रुपए ठीक है यह पांच वर्स का व्याज होगा अब हमारे पास समय पांच वर्स के लिए सारी डेटा दी गई है जैसे यदि मैं समय की बात करूं तो पांच है यदि मैं उन पांच वर्सों के मिश्रधनों की बात करता हूँ, तो ये जो मिश्रधन है, ठीक है, क्लियर रखिएगा 520 रुपे, अब यहीं से भी आप इसको एक्वेट कर सकते हैं, ठीक है, आपके पास उन पांच वर्सों का साधरन व्याज भी है, और आपके पास उन पांच वर्सों का मिश्रधन भी है, तो देखिए इन ही दोनों का अंतर ही हम लोग का क्या होता है, तो लिख सकते हैं मूलधन होता है, और जब इस मूलधन की बात आएगी, आप लिख सकते हो मिश्रधन 520 और उस पर हम लोग साधरन व्याज की रासी को घटा देते हैं, और इस प्रकार हमारा आंसर कितना हो जाएगा जी, तो आप लिख सकते हो 400 रुपए, कर सकते हैं, यदि दर पूछा होता, तो हम लोग फिर से फॉर्मूला में रखतें, और फॉर्मूला में रखने के बाद, ठीक हम लोग उसका दर निकाल सकते हैं, ठीक, तो एक कोश्चन जब आप सॉल्व करेंगे, तो मैं सबसे अच्छा इन कोश्चनों को मानता हूँ, कि आप एक ब्लॉक मेथड से सॉल्व करिए, ब्लॉक मेथड में हमेशा हम लोग बात करते हैं, कि जितनी संख्या, उतनी ही हम लोग ब्लॉक बना लेते हैं, जैसे अभी साथ संख्या है, यह पहली संख्या होगी, यह दूसरी, यह तीसरी, यह चौती, यह पाँच्वी, यह चट्वी और यह साथ में, तो यहाँ पे साथ संख्या, साथ ठीक है, ब्लॉक बन जाएंगे, अब पहले ब्लॉक मेथड टोटली डिपेंडेंट होता है, ठीक है, किस पे, एवरेज पे और यहाँ पे औसाथ आपको 20 दिया है, वही औसाथ जब इन पदों का अंतर समान होता है, तो औसाथ मध्यमान कहलाता है, ठीक है, आप यहाँ पे क्या लिख दिये 20, अब देखिए क्रमागत संख्या है, consecutive numbers हैं, तो 20 के बाद अगला 21, 22 और क्या 23, आपको इसी को पूछा गया है कि सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, 20 है, आप पीछे लिखना चाहेंगे तो पीछे की संख्या 19, 18 और 17 होंगी, यही यदि योग दिया होता, तो पहले औसाथ निकालते और औसाथ को हम लोग मध्यमान के रूप में लिख लेत तो यहां पर यह जो कुश्चन यह समरूपता पर आधारित रहा, जैसे आपके पास एक त्रिभूज है कुश्चन के अकौर्डिंग, जिसको आप लिखते हो A, B और C, इसमें बोला गया कि भुजा A, B को ठीके बिंदू P काट रही है, और A, C को बिंदू Q, हमने P और Q दो दूसरा त्रिभूज आपका क्या है, A, P, और Q, और वहीं अदि मैं दूसरे त्रिभूज की बात करता हूं, तो दूसरा त्रिभूज जो होगा, हम लोग के पास A, B, और क्या हो जाएगा, C, यह दोनों त्रिभूज एक दूसरे के समरूप हैं, ठीके, अब एक दूसरे के समरूप हैं तो हम लोग इनको लिख सकते हैं यहाँ पे AP अपॉन होगा AB बराबर AQ होगा AC बराबर PQ अपॉन होगा BC ध्यान रहे यह अनुपातिक रूप में आपस में समान होते हैं इसी में देखिए question क्या बोला तो AP और PB तीन अनुपात 2 के बराबर हैं ठीक है इसको आप लोग को ध्यान देना है जब PB की बात होगी यह आपको दिया हुआ है कितना 2 और AP के मान दिया हुआ है कितना 3 तो यदि मैं AB निकालता हूँ ठीक है इसकी value निकालता हूँ तो यह हम 3 अनुपात 5 के बराबर होगी अब यदि question को मैं सही से पढ़ता हूँ तो इसमें क्या लिखा त्रिभूज AP Q रेशियो त्रिभूज ABC के छेतरफलों का अनुपात तो आप लोग जब ठीक है यहाँ पे समरूप त्रिभूज के लिए प्रमेय पढ़ते हैं तो उसमें लिख होता है कि किसी भी समरूप त्रिभूज में ठीक उनके छेतरफलों का अनुपात संगत बुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है तो आप जब इसको लिखोगे एक तरफ छेतरफल त्रिभूज A, P, Q अपॉन में लिखते हैं छेतरफल त्रिभूज A, B, C और यही बराबर होगा देखिए पहले A, P, Q को लिखा है तो A, P, Q को लिखा है तो हम लोग पहले क्या लिख लेंगे तीन और बटे में क्या लिख लेंगे पांच और इनके वर्गों के अनुपातो के बराबर होता है तो तीन का वर्ग 9 और 5 का कितना हो जाएगा जी 25 तो आप यहांसे अपर कर सकते हैं कितना 9 अनुपात 25 अगला कुश्चन है, ठीक है कोडिंग और कुडिंग से तो ऐसे कुश्चन जब आ आप सॉल्व करते हैं यहां पे करना क्या होता है तो पहले तो ठ ठीक जितने भी question मिलते थे एक proper space दिया जाता था जैसे यहाँ पे myn प्रिस्पेस ठीक है c-a-b-e-l करके लिखा होता है लेकिन इसमें ऐसा कोई space आपको दिखने रहे देखो सबसे पहले तो myn कौन-कौन से line में common है पहले वाले में और दूसरे वाले में आप देखलो कौन सा word दोनों में common है तो दोनों में ये जो saddle आप देख रहे हो ये दोनों के दोनों में common है यहाँ से हम लोग को देखो cable के लिए मिल जाएगा ठीक इन दोनों में cable common है और दोनों में cable किसके लिए होर्स के लिए यदि मैं wire की बात करूँ ठीक है तो ये कितना है right का है और यदि म हम लोग क्या देख लिए तो डबलू आई आर आंसर आपको हो जाएगा कौन सा ए नेक्स देखिए 540 रुपए में एक वस्तु को बेशने पर प्राप्त लाब उस वस्तु को 370 रुपए में बेशने से प्राप्त हानी के बराबर है तो जब किसी मुल्य पर आप वस्तु को ब सेलिंग प्राइस अपॉन में लिखते हैं टू ठीक है यहां से आपको सीपी मिल जाएगा और सीपी की वैल्यू पांसो चालीस प्लस 370 बटा 2 है सॉल्व करेंगे 910 बटा हो जाएगा 2 तो यहां से सीपी आपको मिल जाएगा और ठीक है फिर कितना 5 और 5 455 रुपए कुशिन में देखिए फिर बोला कि अब यदि विक्रेमुल यह 910 है मतलब जो सेलिंग प्राइस है यह 900 एन कितना है 10 रुपीस है तो इस द पहले विक्रेमुलिय और क्रेमुलिय का अंतर तो 910 और 455 का अंतर 455 होता है बटे में आप लिखते हो CP तो CP अभी 455 ही दिया हुआ है और इंटू आपको करना है 100 यह दोनों आपस में कैंसल आपका फाइनल आंसर हो जाएगा 100 ठीक है आप वहां पे लिख सकते हो कि 100 प्रत तो व्याज की दर कितनी है दिखे इस प्रकार के question को आप जब concept से solve करते हैं तो आप दोनों तरीकों को लिखते हो जैसे दो वर्स का साधरन व्याज भी निकालते हो और चक्रेविद्धी व्याज भी निकालते हो तो मैं detail solution के लिए अभी भी आपको वही बोलूँगा कि टे दालना होता है और ऐसी condition आपको दिया जाए जब दो वर्सों का अंतर आपको बताया जाता है तो इसको आप लोग proper mention किया करो कि दो वर्सों का चक्रेविद्धी व्याज और ताधरन व्याज का अंतर बटे में आप लिखोगे एक वर्स का साधरन व्याज गुड़ेत कितना 100 आगे solve करेंगे तो दो वर्सों के लिए दोनों का अंतर आप लिख सकते हो 5088-4800 और यदि दो वर्सों का साधरन व्याज 4800 है तो एक वर्स का उसका आधा होगा तो 2400 गुड़ेत जब लिखेंगे ये 100 हो जाएगा जब इसको आप solve करोगे ऊपर मिल जाएगा 288 नीचे 220 गैंसल आपको मिल जाएगा 24 और जब इसको आप finally equate कर लोगे आपको answer मिल जाएगा 12% तो ये उसका actual answer होगा ठीक है आप इसका answer कर सकते हैं 12% चले next question देखिए dice सबसे पहले हम लोग एक dice को देखते हैं तो dice की पहचा सबसे पहले की जाती है ठीक है ये dice एक साधरन पासा है simple dice है ठीक है यह हमेशा first priority होती है कि आप पासा को standard dice है या simple dice है पहले आप ये select कर लोग तो question में यदि ठीक alphabets या पिर यदि sign a symbol है तो उस condition में उस पासा को प्राया हम लोग किसमें रखते हैं साधरन पासा में अब किसमें के साधरन पासा के भी अलग-अलग क्या होती है पैचानने के तरीके होते हैं सबसे पहले आप दो सत्ह समान है या नहीं है आप इसकी बात करते हों ठीक है ये हमेशा first priority होती है अब यदि मैं इन आकरितियों में बोलूं तो देखिए दूसरा और तीसरा ये दोनों स पूल सकते हैं जो तीसरी सता होती है ठीक है क्या होती है जो तीसरी सता होती है वो एक दूसरे के विपरीत होते हैं ये हमेशा हम लोग की priority होती है तो इस आधार पर हम लोग को आकरिती दो व थीन से एका विपरीत मिलता कौन सा है डी है लिख सकते हैं एका विपरीत क्या मिलेगा डी अब देखिए यदि ये नहीं मिला तो हम लोग second priority चेक करते हैं और यहां पर क्या आता है एक सता समान लेकिन जब दोनों में priority की बात होगी तो हमेशा answer लेने वाला पहले दो सता को priority लेता है एक सता समान के लिए कुछ बच्चों का कहना है कि सर पहले और चौथे से पहले और किसे चौथे से एक सता समान है जो की क्या है एफ है और उससे यदि हम लोग clockwise rotation लेते हैं तो पहले C मिलता है और फिर क्या मिलता है D वहीं अदि इस वाले में बात करें तो पहले A मिलता है और फिर क्या मिलता है B मिलता है तो उनके इसाप से यहां पर क्या आना चीए C आना चीए आंसर हमेशा पहली प्राइरटी पर ध्यान देते हुए लिया जाता है इसलिए आंसर का जो भी लेंगे वो क्या लेंगे एक एक और रेस्पेक्ट में D दिखें, नेक्स्ट कुश्चन है पिता और पुत्र की आयू का अनुपाद साथ अनुपाद 2 है ठीक, उसके बाद का लिखा पांच साल पहले उनकी उम्र का गुडनफल 150 था पिता की उम्र क्या है तो जब आप इन कुश्चनों को सॉल्व करते हैं बेसिक कॉंसेप्ट डीप होता है और वहाँ पे आप सॉल्व करोगे तो एक्विशन काफी लंबे चोड़े प्राप्त होते हैं तो ऐसे कुश्चनों को यदि आप्शन आपको दिये गए हैं तो मैं आपको वही बोलूँगा कि एक बार आप्शन आपको चेक करना चीए इन केस मैं आपको बोलता हूँ कि यदि पिता की उम्र अभी 30 है जो कि पहला आप्शन है तो यहाँ पे आपको क्लियर होना चीए पिता का अनुपात कितना है जी साथ है और साथ से कभी हम लोग 30 को डिवाइड नहीं कर सकते सिमिलर देखिए 45 है तो 45 भी साथ से कभी विऴाजित नहीं होगा देखिए next one आपका कितना है 35 है और यह साथ से विभाजित होता है लेकिन 40 भी साथ से विभाजित नहीं होता है तो यहाँ पे पिता का अनुपात साथ है जो कि 35 के बराबर है तो पुत्र का अनुपात 2 है तो देखिए साथ पंचे 35 तो वर्तमान में पुत्र के आयू कितनी वर्स होनी चीए 10 वर्स अब इसको हम लोग चेक कर लेते हैं यदि कोश्चन में 5 वर्स पहले की बात हो रही है तो 35 वर्स की आयू वाला जो पिता है वो 30 वर्स का होगा और 10 वर्स वाला जो पुत्र है वो 5 वर्स का होगा और 5 वर्स के पहले उनका जो गुड़न फल है 150 होगा तो मैं अभी आपको यहां से इसको बता रहा हूँ बागी डिटेल्स आप लोग टेलिगरम चैनल से देख सकते हैं ठीक है चले next question देखते हैं तो यह था इसमें भी कुछ लोग को काफी confusion हुआ ठीक यह question देखिए एक cyclic order को लेकर के होता है तो यहां पर यदि मैं 3 से सुरू करता हूँ तो 3 का multiplication 2 से 3 दूनी 6 और इससे मैंने 1 minus कर दिया क्या मिल गया 5 ठीक फिर 5 का multiplication मैंने फिर से 2 से किया लेकिन इस बार मैं 1 के जगा में 2 minus कर दिया क्या मिल गया जी 8 ठीक इसके बाद देखिए 8 का मैं फिर से multiply किया 2 से और इस बार मैंने 3 minus कर दिया तो 8 दूनी 16 16 में 3 घटा 13 मैंने फिर से 13 का 2 से multiply कर दिया 26 और इस बार मैंने 4 घटा दिया क्या मिल गया 22 ठीक और 22 का मैंने फिर से 2 से multiply किया और इस बार मैंने 5 घटा दिया ठीक है तो आपको क्या मिल जाएगा यहां पे 39 आपका answer होगा कि आप जब 3, 5, 8, 13, 22 और फिर question mark ऐसे question जब solve करते हैं तो उन में multiple times difference की बात करते हैं जैसे देखिए इन दोनों का difference 2 है इन दोनों का difference 3 है इन दोनों का difference 5 है इन दोनों का difference तो क्या लिखेंगे अब इसमें कोई sequence तो हम लोग को मिल नहीं रहा है यह पहले 3 जो है ठीक आप बोल सकते हैं prime number है लेकिन 9 जो है वो एक composite number है तो देखिए फिर इनका difference ले लेते हैं ठीक क्या पता फिर difference लेने से हम लोग का काम आसान हो जाए तो 2 और 3 का difference 1 तीन और 5 का difference 2 पांच और 9 का difference 4 तो यहां पर यदि आप समझोगे तो देखो क्या हो रहा है एक के साथ 2 का multiplication दो के साथ फिर 2 का multiplication चार के साथ फिर 2 का multiplication तो अगला आ जाना चीए कितना 8 लिख सकते हैं और 9 और 8 जूड करके 17 और 17 बाइस के साथ जब जूड़ेगा तो आंसर आपका आना चीए कितना 49 तो देखो यह counting figures पर question रहा ठीक ऐसे question को मैं आपको वही advice करूंगा कि जब आप इन question को solve करते हो ठीक है तो हमेशा पहले तो इनको आप लोग numbering करके रख लेजे क्योंकि numbering करेंगे आ आपका काम आसान हो जाएगा जैसे मालो में आपको बोलता हूं कि यह जो दिये गए भाग हैं जैसे इसको मैं एक ले लिया इसको दो ले लिया इसको तीन इसको चार यह पांच हो गया छै तात आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा और कितना सोला ठीक है अब दियान दिजेगा टूटल सोला खंड है एक त्रिभूज बनाने के लिए कौन-कौन से खंडों के आउस सिकता होगी तो पहले मैं आपको बोल रहा हूं एक आकरिती वाले मतलब ऐसे कितने त्रिभूज हैं जो एक ही आकरिती से संभाव हैं तो देखिए इसमें से कौन-कौ 8 भी होगा तो आप 5 को भी लिख लो और किसको लिख लो आठ को वैसी देखिए 9 और 12 भी होगा तो 9 को भी लिख ले और कितना 12 को भी लिख ले और वैसी यदि हम लोग देखें तो 14 और 15 ठीक है आप यहाँ पे कितना लिख लिख लिए 14 और 15 अब यदि हम लोग इसको समझ तो हमारे पास टूटल ठीक है एक आगरिती से कितने त्रिभूज हो गए तो एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ तो अब पहला भाग जो सिंगल सिंगल डायग्राम से बना वो कौन सा होगा आठ होगा अब देखो ऐसे त्रिभूज बनेंगे क्या जिनके लिए आप दो आगरितियों का प्रयोग कर सकते हो तो दो आगरितियों वालों के लिए ध्यान से देखिएगा एक तो आपका होगा एक और तीन ठीक है एक कौन सा होगा एक और तीन को मिलाने पर एक आपका देखिए दो और चार को मिलाने पर भी होगा ठीक दूसरा चीज और यदि हम लो ठीक बना सकते हैं तो 3 और 6 से बना दिये अब और किस से बनेगा देख लिए 4 और 7 से बनेगा अब यदि हम लोग बात करें तो यहां पर देखिएगा 10 और 14 से बनेगा वहीं यदि बात करें तो ग्यारा और पंदरा से भी बनेगा ठीक है और यदि हम लोग बात करें तो यहाँ पर क्लियर रखिएगा ठीक किसे किसे 14 15 से उसके बाद 13 14 से 15 और 16 से ठीक है जो कुल संख्या है आप यहाँ पर बता सकते हो देखिए कितना हो जाएगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ और दस आप कितना लिख लिए जी इसको दस लिख लिए ठीक अब हम लोग लिखते हैं देखो चार आकरिती से कितने बन रहे हैं तो जब चार आकरिती की बात होगी इस समय हम लोग लेंगे किसको तो पहले तो एक दो तीन चार किसको किसको एक दो तीन और चार को फिर किसको किसको देखो तो हम लोग लिखेंगे किसको फिर से 3, 6, 10 और 14 3, 6, 10 और 14 फिर हम लोग ले ले लेते हैं ठीक इसको तो 4, 7, 11, 15 4, 7, 11, 15 और भी हम लोग लेना चाहें तो 3, 4, 6, 7 ठीक है 3, 4, 6, 7 और भी हम लोग लेना चाहें तो देखिए क्या-क्या मिलेगा तो एक आपका बन जाएगा कौन सा तो 13, 14, 15 और 16 बन जाएगा ठीक है और भी जैसे आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं जहाँ 4 आकरितियां संभावित होंगी तो 13, 14, 15, 16 बन गया ठीक है अब जैसे और हम लोग लिखते हैं तो एक आपका कौन सा बनेगा जी और 10, 11 ठीक है यह ऐसा बन जाएगा ठीक और इतने बनने के बाद हम लोग लिख सकते हैं कि 4 आकरितियों से कुल कितने बन रहे हैं 6 लिख सकते हैं तो हम लोग को टोटल यहाँ से मिल जाएगा कि number of triangles जो होंगे वो टोटल कितने होंगे तो 8, 10, 18, 18, 18 और 6 24 ठीक है तो आंसर हम लोगा कितना आना चीए 26 ठीक यह सब जब आप लोग counting करना सुरू करेंगे जब आपको यह चीज अच्छे से आ जाएगी तो आप लोग को इतना समय बिल्कुल भी नहीं लगेगा ठीक बस आप एक बार इसके लिए practice करिएगा ठीक है बाकी अन्य किसी भी question में किसी भी प्रकार की कोई doubt होंगी तो आप बिल्कुल नीचे comment box में comment करिए ठीक है देखिए पहला question यहाँ पे ठीक है blood relation से समंदित रहा तो ठीक है ऐसे question को हम लोग solve करते है तो पहले तो हम लोग को clear रखना है कि आपे concern relation किसका है देखिए पहले लिखा B5D तो 5 को अभी वो symbol या sign के रूप में represent कर रहा है देखिए 5 का अर्थ होता है का पिता है ठीक 9 का अर्थ होता है की बहन है 4 का अर्थ होता है का भाई है और 3 का अर्थ होता है की पत्नी है ठीक तो इनको आप लोग पहले clear करोगे जैसे का पिता 5 को represent कर रहा है की बहन 9 को ठीक का भाई 4 को और की पत्नी किसको 3 को कर सकते हैं तो जैसे इस प्रकार के question यादी लिखा जाए आपको पूछा है कि कौनसा जो option है विकल्प है वहाँ पे F K की मा है इस चीज को बताना है तो पहला option देखिए F3 M 5 K तो जब भी आप इनको पढ़ते हैं आप break करना सीखो पहले आपको statement मिल रहा है F3 M फिर आपको statement मिल रहा है M 5 और K देखिए पहले statement से हम लोग लिख सकते हैं F3 M मतलब कहाँ पे 3 था देख लिजिए तो F3 M यहाँ पे put कर देते हैं इसका मतलब है कि F M की पतनी है देखिए फिर M 5 K है और M 5 K का अर्थ होगा M K का पिता है तो ज़दी हम लोग इसको लेकर के चलते हैं इन दोनों स्टेटमेंट्स को लेकर के चलते हैं तो एक प्रॉपर हम लोग बेन डाइग्राम ले लेते हैं और उससे यह चेक कर लेते हैं कि कुश्चन में जो दिया है वो इस कंडिशन को फुल्फिल कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो जैसे आप इसको लिखोगे नहीं है लेकिन कुश्चन अभी रिवर्स पूछा है एफ क्या होगा तो एफ क्या होगा तो के की पिता एफ की पतनी अर्थात की के की क्या हो जाएगी मा तो इसलिए हम लोग आंसार लिखेंगे किसको ओप्शन ए को तो एक बार आप लोग फिर से प्राई करेंगे तो ये नेक्ट कुश्चन देखिए तो ये डाइस पर संबंधित रहा अब डाइस पर संबंधित ऐसे प्रशनों को फिर से हम लोग जब देखते हैं तो ये ओपन डाइस संबंधित कुश्चन है open dice में सबसे पहले जब आप उसको fold करते हैं तो आपको एक data clear होना चीए कि जो opposite dice होते हैं विपरित फलक होते हैं ठीक वो एक दूसरे के साथ कभी भी द्रिस्य सता के रूप में नहीं होते हैं ठीक है तो जब इसको हम लोग लिखेंगे देखिए इन दोनों का हम लोग विपरित सता का pair लेते हैं मतलब एक blank face के सामने ठीक है blank face होगा वहीं अधी मैं बात करूँ तो एक dot वाले के सामने भी blank face है ठीक है एक dot वाले के सामने एक blank face है और देखिए एक set it के सामने भी क्या होना चीए तो आप लोग को एक blank face मिलना चीए और कभी भी जब आप note करके लिखते हैं तो इस चीज को ध्यान रखिएगा कि जो विपरित फलके होती है वो कभी भी द्रिश्य सता नहीं होती है लेकिन अब हमारे पास तो चार यहाँ पे क्या है यह जो face है वो blank है तो इस आधार पे बता पाना संभाव नहीं होता है ठीक है कि कौन किसके विपरित है ठीक तो इसलिए जब answer हम लोग करेंगे देखिए आगरिती पहला है तो आगरिती पहले में हम लोग यहाँ पे देखिए एक तो sad it पा रहे हैं और दूसरा dot वाला पा रहे है अब इसके साथ में एक blank है तो यहाँ पे आप यह बिल्कुल मत बोलिएगा कि इसके सामने में blank है तो यह वही सता है आप confirm नहीं हो कि वो वो सता है या इन में से कोई एक सता है समझ पा रहे हैं कि यही सता है या इन तीनों में से कोई एक है ठीक इसलिए यह आकरिती भी संभावित है यहाँ पे देखिए दो blank face है तो दो blank face भी हो सकते हैं क्योंकि हमारे पास total कितने blank face है चार मतलब मालों में आपको बोलता हूँ कि एक तो यह है जी और दूसरा यह है और तीसरा यह है तो यह वाला भी valid हो जाएगा ठीक यदि मैं इसकी बात करता हूँ फिर मैं वही बोल देता हूँ कि यह दोनों blank और यह क्या ठीक है तो half sided है तो यह भी valid हो जाएगा यदि मैं इसकी बात करूँ तो मैं फिर से वही बोल दूँगा कि ये तीनों हैं, तो तीनों हो सकते हैं, क्योंकि तीनों विपरित फलकों में count नहीं होते हैं, वैसी ये भी हम लोग का valid है, तो इसलिए answer हम लोग का होना चीए कौन सा C, अगला question देखिए, यहाँ पे वेन आरेक से रहा, वेन आरेक में क्या-क्या लिखा हुआ है, तो पहले वो सारी data आपको दिये गए हैं, जैसे प्रसिक्षित, विवाहित, नर्स, तो पहले तो प्रसिक्षित लिखा, तो प्रसिक्षित मतलब देखो तीनों में कौन सा कंड, rectangle, तो अब बाकी सब को drop कर दो, ठीक है, समझ रहे हूँ, यह सब कट जाएंगे, ध्यान देजेगा, ठ कौन सा, तो circle, यह भी अब open हो गया, clear है, अब इसमें दोनों को जब हम लोग सामिल करते हैं, तो ऐसा जगा, जो दोनों में common हो, तो आप लोग को दोनों में common कौन सी दिख रहे हैं, देखो, clear रखना, ठीक है, तो circle में भी हो, और rectangle में भी हो, तो 5 भी circle और rectangle में है, और 6 भी क्या है circle और rectangle में है तो answer हम लोग का होना चीए कौन सा जी ठीक तो आप लिख सकते हैं कौन सा C, X देखो तो एक question ये था ये question जो होगा यहाँ पे clear रखेगा ये question डिलीट हो जाएगा, क्योंकि 0 point के बाद जो number of 0 आप देख रहे हो इनकी संक्या ही 6 कर दी गई थी और last में क्या लिख दिया गया था एक, देखिए 1, 2, 3 और फिर से 3 और ये 1 तो जब तक pair ना बने ठीक है, जब तक क्या न बने यहाँ पे proper 3-3 digits का pair ना बने क्योंकि क्या पूछा जा रहे है, घनमूल तब तक आप इसका answer नहीं कर सकते हैं ठीक, और एक का pair यदि आपको बनाना होगा, तो इसमें 2-0 और लिखने पड़ते हैं clear रहे हैं, 100 किसी का घनमूल नहीं होता है तो पहली बार में तो हो सकता है वो model answer में, answer आपको देखना ले गर के चलेगा किसको का pair बन सकता, और यहां से हम लोग बिल्कुल answer कर सकते थे 0-1, देखें इसका answer संभावित लगभग में होगा 0.004 यह something something और आपको मिलते जाएगा क्योंकि 100 घनमूल नहीं होता है 100 के पास 4 का घन होता है जो आप लोग clear रखना 64 पड़ते हो, 5 तो बड़ा हो जाएगा क्योंकि यह कितना हो जाएगा 125, इसलिए लगभग में answer आपका 004 आना अची है ठीक, तो यह question मैं अभी बोल रहा हूँ यह delete हो जाएगा, ठीक है भले ही आपको उत्तर में पहले देखने को मिलेगा लेकिन यदि आप दावा अपत्ति करते हैं ठीक, तो इस प्रशन का उत्तर बिल्कुल विलोपित लिया जाएगा ठीक, देखने next question 44 क्रमागत विशम संख्याओं के लिए था और 44 क्रमागत विशम संख्याओं मतलब बहुत बड़ी संख्याओं आपको मिलने वाली है तो इसके लिए भी जैसे आप लोग concept यूज़ करते हो तो पहला चीज़ तो यहाँ पे ध्यान दीजेगा ठंख्याओं के संख्या 44 है विशम संख्याओं मतलब प्रत्येक पदों के बीच दोदों का अंतर होता है अब यदि इसको हम लोग clear करें ठीक है तो यदि मैं पहली संख्याओं को यहाँ पे x मानता हूँ तो आप लोग को clear करना यह होता है कि 44 संख्या कौनसी होगी ठीक तो देखिए आप लगातार 2 के टम्स में लिखते हूँ तो ऐसे कंडिशन में सबसे पहले मान लेना चीए कि इस पहली संख्या को आप x मत मानो आप पहली संख्या को क्या मान लो x प्लस 2 ठीक इससे क्या होगा आपको benefit यह होगा कि अंतिम संख्या जब लिखोगे तो यह तो x रहेगा वहीं दूसरी तरफ 2 का multiple जो है ठीक वो बढ़ते जाएगा क्योंकि यहाँ विशम संख्या है और हम लोग जानते हैं कि पदों का अंतर 2 होता है तो जी दूसरी संख्या x प्लस 4 है तीसरी संख्या क्या होगा जी तेहाँ पे आप लिख सकते हो x प्लस 6 तो जब आप 44 में संख्या लिखेंगे तो clear रखेगा 44 में संख्या 44 का second multiple दूसरा multiple 88 हो जाएगा और यह proper एक समो बनता है ग्रूप बनता है इनके लिए औसत आपको दिया हुआ है औसत का फॉर्मूला आप जानते हो एक तरफ हम लोग योग की बात करते हैं और बटे में किसकी बात करते हैं संख्या की चलो यहाँ पे लिखी लिए रहना संख्या औसत कितना है 144 और संख्या यदि मैं लिखूं तो यह संख्या कितनी है जी 44 योग निकाल लेते हैं तो सबसे पहले तो आपको ख्लियर रखना है यह 44 बार क्या आएगा एक्स आएगा अब जब मैं प्लस की बात करता हूँ तो देखिए यहाँ से ध्यान दीजेगा यदि मैं इस सिरीज को जोडता हूँ तो 2, 4, 6, 8 और कहीं न कहीं आपको लाश्ट में 88 मिलेगा पहले आप N की वैल्यू निकालेंगे तो यह क्या रह जाएगा ठीक, 44 कर सकते हैं यह इस थरीके से आपको मिलेगा N के लिए कैसे करते हैं तो लाश्ट डिजिट डिवाइड बाई 2 ठीक है, N चम्वालीस है तम संक्या का योग आप पढ़ते हो 46 गुडित कितना होता है अगली संक्या, 47 और इसी वैल्यू को यहाँ पर पुट कर देते हैं, तो यह हम लोग को कितना मिलेगा जी, ध्यान देना 46, ठीक है, इंटू कितना 45 देखिए, इन दोनों से common यदी मैं लिख करके चलूं तो पहली बात तो यह किए मेरे को कितना मिल जाएगा, 46 पहले वाले में X बचेगा, और दूसरी वाली में 45 ठीक है, यह सॉल्व करने का सरल तरीका होता है देखो, ध्यान देना, यहाँ पे 44 है, 44-44 कैंसल तो X बराबर जब हम लोग लिखेंगे 144 ठीक है, माइनस क्या हो जाएगा 45, तो X की वैल्यू कितनी 99 ठीक है, एक बार जब आप लोग बना लोगे तो आपको यह सरल लगेगा calculation देखने में थोड़ा लेंदी लगता है तो X की वैल्यू 99 तो पहली संख्या हमारे पास होगी 101 और अंतिम संख्या तो आप बिल्कुल लिख सकते हो 99 प्लस कितना 88, दोनों को solve करेंगे तो 99 और 100 तो आपको आंसर मिलेगा कितना 187 ठीक है तो आपका आंसर कितना आना चीए 187 देखिए एक बैग में 2 रूपए 50 पैसे 25 पैसे के रूप में 3 अनुपात, 5 अनुपात, 7 के अनुपात में सिक्के थे ठीक जिनका मूल्य कितना था 25 रूपए तो ऐसे कोश्चन जब भी आप बनाते हो मैं आपको एडवाइस करूँगा कि पहले आप उनकी संख्या को लिख लो तो 2 रूपए 50 पैसे और फिर कितना होगा जी 25 पैसे यदि मैं संख्या की बात करता हूँ तो उनका अनुपात आपको दिया गया देख लिजिए पहले को मैं 3x मान लिया दूसरे को मैं 5x मान लिया और तीसरे को मैं 7x मान लिया अब इनका मुल्य लिख लेते हैं तो देखिए यदि मैं आपको बोलता हूँ कि आपके पास 2 रूपए के 3 सिक्के हैं तो उस समय उन सिक्कों का मुल्य क्या होगा, 6, तो अभी 3X है, तो यहाँ पे आप लिखोगे 3X इंटू 2, मतलब कितना हो जाएगा ये, 6X, अब देखो 50 पैसे के 5 सिक्के अधि मैं बोलता हूँ, तो आप बोलोगे कितना, तो 2 रुपए, या फिर आप बोलोगे 5 इंटू 1 बाई 2, 1 ब एक रुपए, तो एक पैसे का आप लोग निकाल लेते हो, तो एक बटा क्या लिखते हैं जी, 7 रुपए, तो ऐसी यदि 50 पैसे की बात की जाए तो, तो 50 बटा 100 या इसी को आधा रुपए बोलते हैं, तो यदि 5 सिक्के हैं, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं, 5X बाई 2, और 25 पैसे की बात होगी तो, तो इसको हम लोग लिखते कितना हैं जी, 1 बटा 4, तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, 7X बाई 4, अब जब मुल्यों में आपने बदल लिया, तो इन ही मुल्यों का योग, कुश्चन क्या कॉर्डिंग दिया है कितना, 51.25, तो जब इसको आप लोग लिखोगे, 6X प्लस 5X बाई 2 प्लस 7X बाई 4 और इक्वल्स टू 51.25, देखिए, LCM ले लिए, 4 मिल गया, ये 24X है, ये हो जाएगा 10X और ये कितना, 7X, अब जब इसको इक्वेट करते हैं, तो इधर को जोड़ेंगे तो क्या होगा, देखो, 24, 7, 30, और 31, ठीक है, जब चार का मल्टिप्लिकेशन, तो चार का पहले 25 से करना, ये 100 हो जाएगा, एक इधर आपको मिल जाएगा, फिर इंक्यावन का 4 से करेंगे, तो 4 एकम 4 और 1, 5 और 4 पंचे कितना होगा जी, 20, तो X की वैल्यू आपको मिल जाएगा कितना, 5, तो X जब 5 होगा, पूछा है 50 पैसे का, तो आप लिख सकते हो संख्या 5X है, और 5X है मतलब आप बता सकते हैं कि संख्या वराबर 5, 5, 6, 25, आपका आंसर होगा, आप्शन स्थी, तो ये कुछ रहा, लिखित आकरिती में ठीक, आपको क्या बोला, प्रश्न जिन्ना के स्थान पर कौन सा अक्छर आएगा तो यहाँ पर देखो, एक तो क्या होगा, उपर से नीचे, दूसरा क्या है, नीचे से उपर, फिर उपर से नीचे, और नीचे से क्या होगा, उपर, यदि मैं पहले की बात करूँ, तो A के बात देखो, किसको किसको छोड़ दिया, B, C और D को, E आ गया, फिर ऐसे ही आप लोग देखोगे, तो F, G और H को छोड़ा I, J, K और L को छोड़ा M, देखो, सेम चीज Q में, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, और B, G के बाद H, I, J, K, L, M, फिर क्या N, O, P, Q और क्या R, तो वैसी जब इसमें हम लोग लिखेंगे, तो यहाँ कोई संक्या, जिसके तीन के बाद Y और Z, तो यहाँ पर क्या होना चीए, W, आपका आंसर क्या होना चीए, C, ताकि आप X, Y, Z, A लिख दो, और B, C, D क्या लिख दो, E, फिर F, G और H क्या लिख दो, I, तो आंसर हम लोग का क्या होना चीए, W, ठीक है, देखो फिर नेक्ट कोईशन आपका, ठीक, अब किस से आ गया तो हम लोग को एक साधरन व्याज से फिर से कुश्टन मिला, तो साधरन व्याज के इस ठाप के कुश्टन को जब हम लोग करते है, तो डिटेल सौलुशन आप एक बाru टेलिग्राम से आप टैली कर लेजिये, वाँ पे यह डिटेल सौलुशन अच्छे से ठीक हम क्योंकि academy द्वारा वहां पे दी गई है मैं इसको आपको 100 ट्रिक बता दे रहा हूं देखिए 800 रुपए का साधरण व्याज के किसी दर से तीन वर्स में कितना हो जाता है 956 अब लिखा यदि व्याजदर 4 परतिसत बढ़ा दी जाए तो 800 रुपए का 956 रुपए लेकिन जैसे ही आप 4 पर्शन बढ़ाओगे तो 4 पर्शन बढ़ाओगे तो क्या होगा उस 800 पर 4 पर्शन की दर से 3 वर्स का और व्याज मिल जाएगा इसलिए इसमें एक्सेस को जोड देते हैं 800 का 3 वर्स का और परतिसत की दर से ठीक है ब्याज ध्यान दीजिएगा इतना आपको अधिक मिलेगा बाकी तो और परतिसत के लिए 3 वर्स के लिए यही रासी मिश्रदन होगी सॉल करेंगे यहां से 2-2-0 कैंसल अब इसको आप जैसे लिखोगे तो चारतिय बारा और बारा अठे 96 ठीक है तो यहां पे हम लोग लिख लिए कितना 96 दोनों को जोड़ेंगे तो 6-6-12 एक 9 और एक 10-5-15 यहां पे क्या हो जाएगा 10 तो आपका आंसर होगा कितना 1052 संभाहू एक त्रिभुज का छेतरफल क्या होगा तो यदि आप संभाहू त्रिभुज के लिए जाते हैं तो पहला चीज तो क्लियर रखिएगा इस त्रिभुज की तीनों भुजाएं आपस में समान होते हैं और उसी को अभी आपको दिया है 4-3 और संभाहू यहाँ पे आप लोग लिखोगे 4-3 इसका क्या रहेगा स्क्वाइर तो 4 का स्क्वाइर 16 होता है और रूट 3 का स्क्वाइर 3 तो 16 तिया आपको मिल जाएगा 48 तो रूट 3 इंटू 48 और अपान में क्या रहेगा 4 इसको एक्वेट करेंगे ये 12 बार और आपको मिल जाएगा आंसर 12 रूट 3 देख लिजेगा यूनिट सेंटीमीटर में है तो आपको मिलेगा वर्ग सेंटीमीटर ठीक स्क्वाइर सेंटीमीटर क्या हो जाएगा 12 रूट 3 देखो लाश्ट वन है आपका 5 क्रमागत पूर्णांग संख्याओं का और सत जो M से प्रारंभ होती है ठीक क् 6 क्रमागत क्या है पूर्णांग संख्या तो अगली संख्या N प्लस 1 अगली संख्या N प्लस 2 पिछली संख्या N माइनस 1 और उसके पिछली संख्या N माइनस 2 आगे क्या लिखा 6 क्रमागत पूर्णांग संख्याओं का जो M प्लस N से प्रारंभ होती है तो इसका और सत क्या होगा तो यह M प्लस N से आरंभ हो रही है और यहाँ पे देखो M से आरंभ हो रहा था तो यदि हम लोग इसको समझें तो यहाँ पे M की value क्या है जी आप लिख सकते हों क्या है M-2 लिख सकते हैं ध्यान से पढ़िएगा यह M से स्टार्ट हो रहा था 5 क्रमागत संख्या तो M से स्टार्ट करोगे तो यह M बढ़ता जाएगा ठीक है लिखेंगे उसी को डारेक्ट मैंने लिख दिया कि अवसत जब N होगा तो आगे की संख्या एक-एक बढ़ेगी और पीछे की संख्या एक-एक घटेगी तो हम लोग को प M प्लस 2 को मैं डारेक्ट लिख दूं क्या कि M प्लस 2 की वैल्यू कितनी होगी तो M के जगह में N माइनस 2 रखे ठीक है इसके प्लेस पर और अभी भी कितना है दो तो M प्लस 2 की वैल्यू N है आप इसी को यहाँ पे देख सकते हो यह बोलना चाहा रहा है कि 6 क्रमागत M प्लस 3 फिर अगली संक्या N प्लस 4 और फिर अगली संक्या N प्लस 5 तो इसको जब हम लोग लिखेंगे औसत की बात हो रही है या तो आप औसत लिखने के लिए सब को जोड़ के दो 6 से भाग दे सकते हूं जैसे 6 से भाग देंगे क्या होगा बताए उस कंडिशन में आपक मिल जाएगा और बते में कितना रहेगा जी 6 तो आप इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हूं दूसरा ये कि केवल आप बीच की संक्या को जोड़ दो तो 2 N प्लस कितना हो जाएगा 5 और बते में कितना 2 यहां से डारेक्ट आपका आंसर मिलेगा और यहां से आपको एक बार तो आपको 2 N मिल गया प्लस कितना 5 ठीक अच्छे से इसको लिख लेजेगा यहां पर यह क्या मिल गया 2 N प्लस 5 और नीचे से जब इसको आप लिखोगे तो 3 इंटू 2 तो आपका आंसर हो जाएगा 2 N प्लस 5 बाई कितना 2 ठीक तो यह उसका फाइनल आंसर रहेगा तो यह स इचे से ध्यान दिजी इन प्रिष्णों का आपने सही उत्तर दिया है कि इन प्रिष्णों का गलत उत्तर दिया है अब इसके बाद देखते हैं कि व्यापम द्वारा क्या- Typ ऑंसर लिये जाते हैं ठीक चलिए तक तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो में लगवाब जुड़े रहने के लिए